हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका visual arts with Vinny में। आ, हम लोग अपना पश्चिम प्रागैतिहासिक काल का टॉपिक पढ़ रहे हैं। मिस्र की सभ्यता प्रागैतिहासिक हम लोग पढ़ चुके हैं और अब हम मेसोपोटामिया पे आ चुके हैं। तो अगर आप दोस्तों नए हैं तो मैं पहले आपको कह दूं कि प्लीज़ इसके पहले के वीडियो ज़रूर देखें ताकि आपको मेसोपोटामिया की कहानी समझने में इजी हो। और साथ ही साथ अगर आप लोग नए हैं और मेरे वीडियो चैनल्स पे नहीं जा पाएँ तो इसी पुरानी वीडियोस की भी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दी है, तो आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं। तो हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और मेसोपोटामिया की कला शुरू करते हैं। तो दोस्तों मेसोपोटामिया की कला शुरू करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो मेसोपोटामिया की सिविलाइजेशन देखते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने बोला था आपको पिछले वीडियो में बताया था कि किस तरह जब प्रागैतिहासिक मानव मानव अपने सभ्यताओं में रहने लगा सभ्यताओं में रहने लगा तो वो नदियों के आसपास जो है उनने अपनी सभ्यताएं डेवलप करी, जिसमें से एक सभ्यता मिस्र की सभ्यता हम पूरी पढ़ चुके हैं जो नील नदी के उधर थी। वैसे ही टिग्रिस और यूफ्रेटस की बीच में जो सभ्यता पनपी वो थी मेसोपोटामिया की सभ्यता। उस समय जो सभ्यता का उद्भव हुआ वो थी मेसोपोटामिया की सभ्यता। अब मेसोपोटामिया क्या है, तो मेसोपोटामिया जो आज हम जिसको इराक कहते हैं वो ही मेसोपोटामिया है। और मेसोपोटामिया में आपसी राजाओं की मतलब शासनकाल, जैसे इकतीस डायनेस्टीज इजिप्ट में थी, इजिप्ट में इकतीस साम्राज्य थे, उसी प्रकार से यहाँ भी साम्राज्य बदलते गए और चेंज होता गया टाइम, आर्ट भी डेवलप होने लगी। एंड सेम यही हम देखेंगे कि उसमें भी जैसे सुमेरी, अक्कद, बेबीलोनियन, असेरियन, कलसी, इन सब ने अपना अपना राज्य किया, अपना अपना टाइम पीरियड बनाया और उनकी उस समय कला का इस प्रकार से उद्भव हुआ, वो हम आगे देखेंगे। और एक और चीज़ और कि मेसोपोटामिया का सबसे प्राचीन नगर उर कहलाता है और उर को ही आज इब्राहिम का नगर कहा जाता है। आगे देखते हैं तो मेसोपोटामिया का राजनीतिक इतिहास पूरा आपसी शासक की लड़ाई, अंग्रेजी प्रहार, विद्रोह और सैन्य नियमों के पतन की है, परंतु इन सब के चलते कला का उद्भव पूर्णतः हुआ। मतलब ये सब चीज़ें बस आपसी लड़ने लड़ रहे हैं, वो लोग लड़ते हैं, पहले उनका राज्य फिर उसको हरा के दूसरा राजा शासन करता है। और इन सब में ही ये जो हमने ऊपर आप देखेंगे कि अलग अलग पीरियड्स में मेसोपोटामिया डिवाइड है, तो वो सिर्फ शासन पे ही डिपेंड कर रहा है, ठीक है। और उसके आगे क्या है देखें तो मेसोपोटामिया की सभ्यता मिस्र से कैसे डिफरेंट है, मतलब है तो दोनों ही सभ्यता और साथ साथ की है। अच्छा, दोनों में प्रभाव भी पड़े हैं, नो डाउट एक दूसरे का प्रभाव भी देखने को मिलता है, लेकिन वो भिन्न भी है। अलग भी कैसे है, मैंने बताया था कि मिस्र की जो सभ्यता है वो पूरी जीवन के बाद की, मृत्यु के बाद के जीवन पर डिपेंड करती है, है ना। मतलब वो लोग उसी पे बिलीव करते हैं। लेकिन मेसोपोटामिया के लोग इतना उस पर कोई बिलीव नहीं करते थे। वो लोग जानवरों को अपना देवता मानते थे, जानवरों को पूजते थे और काला जादू, ज्योतिषी, इन सब पे विश्वास करते थे। तो ये चीज़ें अलग थी। दूसरी बात, जो मिस्र के समय जो हायरोग्लिफिक्स हमने देखा था, लिपियों का प्रयोग किया था, तो वही चीज़ को और अच्छे से प्रयोग करके उनने अपने धार्मिक और जो कल्चरल जो बोलेंगे हम, वो सारे विचार भी, पौराणिक विचार भी इकट्ठे करें जो आज हम पढ़ पा रहे हैं दोस्तों, है ना। अगर वो लोग नहीं लिखते, वो लोग किसी भी सिंबॉलिक फॉर्म में भी नहीं बताते, तो हम आज पढ़ नहीं पाते। इस सभ्यता में विशेषता क्या, गुंबद और मेहराब भी बने। ये टाइमलाइन में हम पहले ही बता चुकी हूँ आपको कि इस तरह से मेसोपोटामिया इतने युग में डिवाइड है, तो हम इसमें ज़्यादा नहीं देख के इसको डिटेल में ही पढ़ते हैं। तो सबसे पहला युग आया सुमेरी युग आया। मतलब देखिए, अब नदियों के पार ये लोग रहते थे, हम्म इनने सभ्यता बनानी शुरू करी। तो जो उन दोनों नदियों, टिग्रिस और यूफ्रेट्स, इन दोनों नदी के बीच में जो सुमेरी युग था उसमें ये लोग रहने लगे, लोग रहने लगे। तो उन लोगों को कहा गया सुमेरियन लोग, है ना। एंड उन्हीं को, वही चार हज़ार ईसा पूर्व में आए और बसने लगे, इसलिए वो युग जो है आपका पूरा सुमेरी युग कहा गया, ठीक है। इसमें वास्तुकला बना, इसमें मूर्तिकला मिले। कैसे? मिस्र की तरह यहाँ भी हर क्षेत्र में अपने आराध्य, देखिए हर क्षेत्र में अपने राजा होते हैं, आराध्य होते हैं, उनको पूजा करते हैं, वो लोग उनको सब कुछ मानते हैं। क्यों सब कुछ मानते हैं? क्योंकि वो ये समझते हैं कि हमारी हर मांग, जो भी डिमांड है, उसको हल कौन कर रहा है, वो राजा कर रहे हैं। हमको खाना कौन दे रहा है, वो राजा दे रहा है। हमको जो भी चीज़ें मिल रही है, प्राकृतिक शक्तियाँ, जल वल सब हमको राजा दे रहे हैं। इसलिए वो लोग अपने राजा की पूजा और मतलब उनको आराध्य मानते थे और उनकी पूजा करते थे। ये चीज़ें उनका थॉट थी और उसी से ये लोग ये ऐसा बनाते थे। कैसे? तो सबसे पहली चीज़ है जिगुरेट। अब ये जिगुरेट जो है ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि ये मेसोपोटामिया के टाइम में स्टार्ट हुआ था। जिगुरेट होता क्या है दोस्तों? तो देखिए क्या है ये, तो सुमेरी लोगों के लिए मंदिर उनके आध्यात्मिक और सांसारिक जीवन का केंद्र बिंदु थे। मतलब वो लोग पूजा करते थे तो वो इस प्रकार से ये मंदिर बनाते थे, वो उनका केंद्र बिंदु था। वो लोग बहुत सारी चीज़ें, अब देखिए नगरों में रहने लगे तो बहुत चीज़ें बनने लगी, जैसे कि गोदाम, अन्न भंडार, कार्यशाला, घर सब बनने लगे, है ना। लेकिन इन सब के बीच में एक हाइट पे एक मंदिर टाइप बनाते थे, उसी को कहते हैं जिगुरेट। मतलब ये ऐसे सीढ़ियों, आसपास से सीढ़ियों से घिर के सबसे ऊपर के स्टेज में जो जगह बनती थी उसमें जिगुरेट कहते हैं उसको, जो उनका मंदिर होता था एक प्रकार से, ठीक है। अब ये कैसे, इसमें ये जो वाइट टेम्पल की जो हम बात कर रहे हैं, जो है आज भी इराक में है, वो ऊपर की चीज़ जो है इस प्रकार से आप देख सकते हैं फ़ोटो में कि वो वाइट पुती हुई थी, मतलब सफ़ेद पुती हुई थी, इसलिए उसको सफ़ेद मंदिर भी कहा जाता है। दूसरा क्या है कि इसके ऊपर के क्षेत्र में गर्भगृह दैत्य गर्भगृह में दैत्य की मूर्ति रखी अभी नहीं है, लेकिन ऐसा पाया गया है कि वहाँ पे वो ऐसी दैत्य की मूर्ति रखते थे। कहाँ पे तीन हज़ार ईसा पूर्व में बनाया गया था ये उरुक क्षेत्र, मतलब इराक के ही जो वर्का क्षेत्र है उसमें उरुक में ये जो है मंदिर आज भी है और लोग देखते हैं, मतलब इतनी अच्छी कंडीशन में नहीं है बट है। फिर क्या है कि इधर उरुक के ही गर्भगृह में कोई मूर्ति नहीं है, लेकिन अभी नहीं है, मैंने आपको ये बोला, लेकिन वहाँ पे ही एक ऐसा महिला की मूर्ति का ऐसा टूटा हुआ कुछ मिला था और वो सफ़ेद मार्बल का था, तो ये माना गया है कि मार्बल की मूर्तियाँ भी यहाँ बनती होगी। और आप इसमें देखें कि इनकी आंखें किस प्रकार से है, एकदम बड़ी सी और काली सी और ब्राइट एकदम, तो इस प्रकार की आँखें भी मेसोपोटामिया के आर्ट वर्क्स में मिली है। सेकेंडली, इनके जो बाल हैं वो सोने और तांबे से बनते बने हुए मिलते हैं। और क्या मिला देखें तो देखें अस्मार होड बहुत फेमस है। इस तरह की ये बारह मूर्तियों का पूरा ग्रुप है। उसमें भी मतलब आप उसमें आप एनाटॉमी जज कर सकते हैं कि मेसोपोटामिया के समय क्या एनाटॉमी थी, है ना, कैसी थी। नीचे लिखा है मैंने कि त्रिकोण और बेलनाकार इस प्रकार की एनाटॉमी थी यहाँ पे, और इनके जो हाथ थे वो लंबे लंबे पाइप के समान थे। दूसरा, इसमें बारह मूर्तियाँ थी, तो बारह मूर्तियों में जो सबसे बड़ी मूर्ति है वो ये मानी जाती है कि जो वेजिटेशन के देवता, मतलब जो वनस्पति देवता हैं अबू, है ना, उनकी है। और दूसरी जो उनकी मतलब मातृ सत्ता, उनकी जो जिनको माता पूछते हैं वो वो उससे जो सेकंड लार्ज है वो उनकी है। और बाकी सब जो मूर्तियां हैं वो पुजारी और पूजा करने वाले फॉलोअर्स उनकी है, ऐसा ये माना गया है अल असमार में। और क्या मिला देखिए तो राम इन the thick भी कहते हैं इनको। ये एक देखिए ऐसे गोट, एक बकरा जो है वो इस प्रकार से पेड़ के साथ खड़ा है, ये वाली एक मूर्ति प्राप्त हुई है जो किस किस से बनी गई है दोस्तों, उर की खुदाई में ये प्राप्त हुई थी और किससे बनी गई है तो ये आ, सोना, तांबा, खोल, चूना पत्थर और लपीस लाजुली, इन चीज़ों से बनी गई है। सेकेंडली ये आज ब्रिटिश म्यूजियम लंदन में है और इसे तम्मूज का प्रतीकात्मक भी माना जाता है। अब आते हैं अक्कड़। अक्कड़ युग में क्या था देखें तो पहले के राज्यों के पतन के बाद उत्तरी मेसोपोटामिया के सेमिटिक राजवंश के अक्काडियन ने समीर, अब सुमेरियन रहते थे तो कब तक रहते वो भी बेचारे, तो उन पे क्या है सेमिटिक क्षेत्र के अक्काडियनों ने हमला कर दिया हमला कर दिया और इस क्षेत्र पे विजय प्राप्त कर ली। अब वो लोग क्या, देखिए वो लोग इस पे नहीं बिलीव करते थे कि छोटे छोटे राज्य बनाए, वो लोग एक ही साथ सब पे राज्य करते थे, शासन करते थे। और आ, ये चीज़ ये चीज़ हुई अक्काडियन में। और दूसरी बात एक चीज़ और कि मेसोपोटामिया की जो कला है वो आरंभ से ही प्राकृतिक दृश्यांकन की प्रवृत्ति में दिखाई देती थी। और दूसरा क्या था कि यहाँ पे बेलनाकार मतलब सिलेंड्रिकल मुद्राएं भी बहुत पाई गई थी। और देखें क्या मिलता है यहाँ पे, तो अक्काडियन किंग की ही मूर्ति मतलब फोर उसका सिर्फ हेड मिलता है। ये कहाँ पे है? ये बगदाद संग्रहालय इराक में अभी सुरक्षित है। बारह इंच लंबी मूर्ति है। आप इनकी इस तरह की दाढ़ी देखें कितनी अच्छे से ये बनी गई है, आंखें देखें, तो इसी प्रकार की चीज़ें मेसोपोटामिया में मिली है। दूसरी जो है नारासिंह की विजय मोहर स्टील लिखा है इसमें मैंने, तो वो भी बहुत फेमस है। आ, कैसे वो चूना पत्थर पे बनी गई है। और इसमें क्या है, जो ये राजा सरगोन के जो पौत्र थे, पौत्र मतलब ग्रैंडसन नारासिंह, उनने अपनी जीत के उस पे बनाई थी ये, ऐसा माना जाता है। और इसमें ऐसा फिगर्स बने भी गए हैं, आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि ऊपर राजा सबको विजय प्राप्त करके खड़े हैं और सन उनको पीछे ऐसा सूरज दिखाया है। सूरज को ये बताया गया है कि वो एक उनकी जीत का प्रतीक है, सीरत देवता थे तो वो जीत का प्रतीक है। इस प्रकार की ये जो सील है seventy nine by fifty nine inch लंबी, ये भी बहुत लूवर म्यूजियम पेरिस में अभी है। अब क्या होता है देखिए दोस्तों, अभी हम अक्काडियन देख रहे थे। अब क्या हुआ, जो सुमेरी लोग ही पहले थे, सुमेरी राजा और उनने ही अक्काडियन पर फिर से हमला करा है ना, और उन्हें बाहर धकेल दिया। उन्होंने समेटिक नियम को फिर से स्थापित किया, इसलिए नव सुमेरी संस्कृति के रूप में इसको जाना जाता है कि वो नए उस रूप में आए। ठीक है, इस समय भी जिगुरट पूजा घर बने जो सुमेरी में बने थे, जो वो ये मानते थे कि जो जिगुरट है वो सेम स्वर्ग और पृथ्वी इन दोनों के बीच का कनेक्शन है, है ना, वो ये मानते थे। दूसरा, हरे नीले डायोराइट पत्थर में बनी मूर्तियां यहाँ प्राप्त है, जिसमें से एक है गेदुआ राजा की मूर्ति। देखिए अब इस प्रकार इस समय थोड़ा सा एनाटॉमी में चेंज आ गया था, जो एल एस मार के समय था और जो अभी है उसमें से आपको अंतर दिख सकता है कि इस प्रकार की मूर्तियां अब डायोराइट स्टोन की मिली। दूसरा क्या है, यहाँ पे मानव शरीर युक्त वृषभ की मूर्तियाँ भी प्राप्त हुई। आप देखिए कैसे पूरा वृषभ है, लेकिन उनके जो फेस है वो कैसा है, वो मानव का है। दोनों में देखें आप, इस प्रकार की बहुत मूर्तियाँ यहाँ प्राप्त हुई हैं। दूसरा क्या है, in the form of terracotta, Gilgamesh, Enkidu, Humbaba and effigies of human have also been found. इन सब के भी जो है मूर्तियाँ यहाँ पे प्राप्त हुई थी। अब आते हैं क्या हुआ, अब नव सुमेरी था, ठीक है। मेसोपोटामिया में लगातार उधर पुधर चली रही थी, इसको जीतना, इसको हराना, इसका जीतना, ऐसा। तो महान राजा जो हम्बुराबी थी उनने जो है बेबीलोनियन पे अपना शासन किया, लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, जितनी चीज़ ले रहे हैं, ऐसा। बहुत सारे देखिए क्षेत्र हैं और बहुत चीज़ें हैं, इनने इसको जीता, लेकिन जो कुछ प्रमुख हैं हम उस पर डिस्कस कर रहे हैं अभी, ठीक है।
यहाँ भी आने आ, अपने आप को ये भी जो है ये राजा भी सेम ऐसा अपने आप को भगवान, मतलब भगवान तो दुनिया बनती थी उनको, लेकिन ये लोग क्या समझते थे कि जो सूर्य देव है उनके वो सबसे बड़े आराध्य हैं। अब इस समय क्या राजा ने अनेक नियम बनाए थे, साथ ही साथ रिलीफ, जो रिलीफ होती है वो भी मिली थी। देखिए शमाश की रिलीफ यहाँ पे दिखेगी आपको। और दूसरी बात, अब ये क्योंकि देखिए बेबीलोनियन एरिया है, जिगरेट इसी भी, भी बनेंगे, पूरे मेसोपोटामिया में जिगरेट ये धर्म था, लेकिन बेबीलोनियन में क्या हुआ, अब बहुमंजिला जिगरेट बनने लगे, मतलब उसमें देख सकते हैं आप कैसे ऊपर से इतनी बड़े बड़े बनने लगे और एक नहीं दो तीन मंजिलें बनने लगी। तो ये बेबीलोनियन में चेंज आया। अब क्या हुआ, पहली शताब्दी ईसा पूर्व में उत्तरी मेसोपोटामिया में जो भी उथल पुथल हुई थी, पहली शताब्दी ईसा पूर्व में जो भी उथल पुथल हुई थी, बिथियानी, अब देखिए मैं बोल रहा हूँ अलग अलग जगह पे अलग अलग शासन, मतलब उनने तो अपना एरिया लिया और शासन किया, तो वैसे ही बिथियानी नामक एक जनजाति ने वहाँ अपना शासन स्थापित किया। अन्य प्राचीन लोग जिन्हें अनातोलिया के पर्वतीय क्षेत्र में अपना साम्राज्य स्थापित किया था वे थे हित्तिस। इनने भी मतलब अपना अलग अलग जगह यहाँ पे शासन डेवलप किया। बाद में राजवंश के बहादुर राजाओं ने आसपास के प्रांतों को जीता और आक्रमण किया और छह सौ इकहत्तर बीसी में मिस्र को जीत लिया। अब आप देखेंगे कि जो डर शरकुकिन, आज का खोरसाबाद, ये खोरसाबाद जगह है दोस्तों, वहाँ का एक बहुत इम्पोर्टेंट वो है इसलिए बता रही हूँ। मैं निर्मित दूसरे सरगोन का महल बहुत बड़ा था। इस प्रकार का पैलेस जो है वहाँ पे इस समय बना था। ये दूर शुरुकीन जो आज खोरसाबाद कहते हैं उसमें ये एक पैलेस बना था, ठीक है। महल में प्रवेश, इसी महल में प्रवेश द्वार में जो है जो अजीबोगरीब ऐसे रथी का बम मिले हैं, देख सकते हैं आप। उसमें भी क्या है कि उनका जो फेस है वो मानव का है और बॉडी दूसरे मतलब एनिमल की है। तो ये चीज़ जो है सोलह फीट हाइट की ये उनको रास्ते उसमें मिले थे। दूसरा क्या था, बहुत सारे रिलीफ चित्रांकन भी पाए गए। असुरबिनल के रिलीफ प्रसिद्ध हैं इसमें, है ना। हम ऐसे कई काम उभार सतह वाले शिकार के दृश्य देखते हैं। घायल शेरनी की मूर्ति इन राहतों के बीच प्रसिद्ध है। इन सब रिलीफ्स मिलती है। इसमें देखिए नीचे एक घायल शेरनी जिन्हें तीर लगे हुए हैं, ये भी एक फेमस इस टाइम का आर्ट है। अब असुरी युग जो था पहले देखा था हमने, इस समय जो है असुर नासिरपाल द्वितीय का शासन था, मतलब अब नासिरपाल द्वितीय उन्हें फिर से अपना शासन डेवलप किया, तो इसलिए उसको नसूर नियो असरियन बताया। अल्बास्टर के पलस्तर पर रिलीफ में इस प्रकार के क्रमबद्ध अंकन के अनेक उदाहरण उदाहरण प्राप्त हुए। दरवाजों पर कुछ रिलीफ तथा मूर्ति के समान उभरी आकृतियां अंकित की गई, इसे लेमसूस कहा जाता था, है ना। दरवाजों पे जो रिलीफ प्रकार की मूर्तियां थी उसको लेमसूस कहा जाता था।
तिग्लाथात पिलेसर तृतीय के भवन के एक अवशिष्ट पाषाण खंड पर अंकित आकृति में परछंद की विधि का भी प्रयोग हुआ गया है। ठीक है, अब ये तो आगे देखते हैं नियो बेबीलोनियन। अब ये नियो बेबीलोनियन जिनको कैल्डियन युग भी कहा जाता है, बेबीलोनियन फिर से कैसे हुआ, तो we mats और साइथियन जनजातियों द्वारा असुरी साम्राज्य पर आक्रमण किया और विनाश किया गया। इस उद्यम में एक असीरियन जनरल बाबुल के दक्षिण मेसोपोटामिया में अपना शासन स्थापित किया। राजा नबूकदनेस्सर इस वंश के प्रसिद्ध सम्राट थे। वह इन शासकों में से एक थे जिन्हें बाबेल के टावर का पूर्ण पूर्ण निर्माण करने के लिए जाना जाता था। देखिए बाबुल का टावर आप नीचे देख सकते हैं, उसका पूर्ण निर्माण इनने किया था। बस ये थोड़ा ही है, ज़्यादा कुछ आपको इसमें देखने की ज़रूरत नहीं है। वैसे इसका केंद्र कैल्डिया था, इसलिए इसे कैल्डियन युग भी कहा जाता था। अब ये क्यों नियो बेबीलोनियन, देखिए नियो बेबीलोनियन भी आ सकता है, कैल्डियन भी, इसलिए आप थोड़ा सा इसमें कंफ्यूज ना होइए। कैल्डियन युग क्यों कहते थे, क्योंकि इसका मेन सेंटर वहाँ का कैल्डिया क्षेत्र था, इसलिए उसे कैल्डियन युग कहते थे। दूसरी चीज़ देखिए, अब डेवलपमेंट कितना हुआ। अब जो नियो बेबीलोनियन आया इसमें क्या हुआ, पत्थरों की अनुपलब्धता अनुपलब्धता थी, स्टोन्स नहीं थे, तो उनने क्या किया, दीवारों के उबड़ खाबड़ और आसमान हिस्सों पर चमकीली और रंगीन जले हुए टाइल्स का प्रयोग करने लगे। देखिए अब ये टाइल्स से यूज़ होने लगी इस समय। संरचना को सजाने में उपयोग की जाने वाली टाइल्स इश्तार दरवाज़ा इसके लिए प्रसिद्ध है। इश्तार दरवाज़ा जो आज भी यहाँ पे और बहुत सुंदर है। देखें आप शेर को किस प्रकार ये उभरी हुई टाइल्स से बनाया गया है। ये काम जो है नियो बेबीलोनियन का में हुआ और बहुत ही प्रसिद्ध आज भी है उस चीज़ का। अब ये सबसे अंतिम युग ईरानियन युग। ईरानी शासनकाल को मेसोपोटामिया में सबसे उल्लेखनीय शासन माना जाता है। पाँच सौ उनतीस बी सी ई में ईरान के सम्राट साइरस ने बेबीलोनिया में अपना शासन स्थापित किया। बेबीलोनियन में उन्होंने अपना शासन स्थापित किया। बाद में तीन सौ इकतीस ईसा पूर्व में राजा अलेक्जेंडर ने मेसोपोटामिया पर आक्रमण किया और ईरानी शासन के पतन के बारे में बताया। ईरानी आग की पूजा करते थे और खुद को जोरास्टर का सेवक मानते थे। देखिए अब क्या हुआ, इसी के साथ आपकी मेसोपोटामिया की कहानी ख़त्म होती है। बेबीलोनियन को हरा के साइरस ने ईरान ईरानियन युग तो बनाया, लेकिन उसी के साथ साथ जो है राजा अलेक्जेंडर ने इस तीन सौ इकतीस समय पे उनको हरा दिया और रोमन चार्ज जो हम आगे पढ़ेंगे उसको शुरू करा। ठीक है, तो ये चीज़ जो है मेसोपोटामिया से कनेक्ट होके हम अब इसका जो रोम कला पढ़ेंगे। लेकिन दोस्तों हम ये देख लेते हैं एक बार और ईरानी में और क्या क्या बना। लगता है कि ईरानियों में बहुत विशाल और सौंदर्यपूर्ण महलों का निर्माण किया है।
पर्सपोलिस का काउंसिल हॉल, इस तरह से काउंसिल हॉल इसमें फेमस है। दूसरा काउंसिल हॉल डेरियस का भी है, वो भी फेमस है। देखिए आप कैसे इसमें रिलीफ और ये सब बने गए। दोस्तों चाहूँ तो मैं भी एक पॉइंट, कुछ ही पॉइंट्स में आपको ये सब बता सकती थी, लेकिन जब तक मैं थोड़ी सी कहानी के वे में इसको नहीं बताती ये आपके लिए यूज़फुल नहीं होता और आप लोग भूल जाते। I hope ये कहानी के वे में आपको ये याद रहेगा, क्योंकि मुश्किल होता है मेसोपोटामिया को इस प्रकार से याद रखना, वो बहुत कंफ्यूजिंग है। लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी मेरा वीडियो आपको काम आएगा तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। अब देखिए, हाँ मैंने बोला था कि हाँ ईरानी युग कंप्लीट करके अब रोम, क्योंकि ईरान उनको हरा के जो राजा आएंगे अलेक्जेंडर जी ने रोम आर्ट को शुरू किया। लेकिन अभी हम सभ्यताएं पढ़ रहे हैं, तो अभी कुछ क्रीट और माइसीनिया की सभ्यता भी मैं सोच रही हूँ कि हम वो भी थोड़ा सा कुछ पार्ट में बताएं। तो अब जो है क्रीट आइलैंड के उधर जो सभ्यता पनपी थी वो क्रीट की कला हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए आप लोग मेसोपोटामिया बहुत अच्छे से पढ़ लें। ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ comment section में ज़रूर बताइएगा, और अपनी कोई और भी डिमांड्स हो तो प्लीज़ मेरे साथ शेयर करिए, feel free. And thank you so much. I hope आपको ये मदद करे।